आज हम लोग को डिस्कस करना है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का, ठीक है? तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का डिस्कस जो करना है तो उसमें Distance formula को हम लोग सबसे पहले वाले एक्सरसाइज में Distance formula को डिस्कस करना है। तो वो जानने से पहले नाइन्थ क्लास में जो हम लोग बेसिक जो चीज़ सब पढ़े हुए हैं, एब्सिसा क्या होता है, ऑर्डिनेट क्या होता है, उसके अलावा कोई भी पॉइंट अगर एक्स एक्सिस पे हो तो उसका कोऑर्डिनेट क्या है, कोई पॉइंट अगर वाई एक्सिस पे हो तो उसका कोऑर्डिनेट क्या होता है, किसी भी पॉइंट का कोऑर्डिनेट जो होता है वो कैसे हम लोग निकालते हैं, तो ये सब जो बेसिक चीज़ें हैं वो सब पता रहना चाहिए। उससे रिलेटेड वीडियो भी आप लोगों को दे दिया गया है, तो उस चीज़ को अच्छे से देख कर समझ कर तब जाके इस एक्सरसाइज को समझना है, ठीक है। तो इसमें जो हम लोगों को class 10th में जो हम लोगों को पढ़ना है वो है कि Distance formula, मतलब दो पॉइंट के बीच का अगर डिस्टेंस निकालना हो तो उसका फॉर्मूला क्या होता है। जैसे कि एक पॉइंट है ए जिसका कोऑर्डिनेट है एक्स वन वाई वन है, एक पॉइंट है बी जिसका कोऑर्डिनेट है एक्स टू वाई टू, ठीक है। तो उस दोनों के बीच का डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला होता है root under x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। X two minus x one मतलब दोनों के एब्सिसा का difference plus y two minus y one का होल स्क्वायर मतलब दोनों के ऑर्डिनेट्स का डिफरेंस। इस फॉर्मूला को हम ऐसे भी लिख सकते हैं root under x one minus x two का square plus y one minus y two का स्क्वायर, ठीक है। तो चूंकि एक्स टू में से एक्स वन, जैसे कि अगर दो पॉइंट है, जैसे कि एब्सिसा की वैल्यू अगर हम ले लेते हैं थ्री सिक्स, तो जैसे कि एक का थ्री है दूसरे का सिक्स है, तो सिक्स माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे तो थ्री का स्क्वायर मतलब नाइन होगा, थ्री माइनस सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो माइनस थ्री का स्क्वायर तब भी नाइन ही होगा। इसीलिए फॉर्मूला को हम root under x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर बोलें, या फिर root under x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये फॉर्मूला होता है, इस चीज़ को हम लोग को डिराइव करना भी जानना है। तो सबसे पहले है कि <clears throat> इसका जो है सबसे पहले एक एक्स एक्सिस लिए, ठीक है, एक्स एक्सिस लिया गया और ये एक वाई एक्सिस लिया गया। तो इसके बाद इसमें एक पॉइंट है ए जिसका कोऑर्डिनेट है एक्स वन वाई वन और एक पॉइंट है बी जिसका कोऑर्डिनेट है एक्स टू वाई टू है। <clears throat> तो एक्स वन, अब जैसे कि ये एक्स वन वाई वन का मतलब हुआ क्या, एक्स वन एब्सिसा है, वाई वन ऑर्डिनेट है, मतलब ओरिजिन से ये एल तक का डिस्टेंस, ओरिजिन से यहाँ तक का डिस्टेंस क्या होगा एक्स वन, ठीक है, और ओरिजिन से लेकर, ओरिजिन से लेकर और यहाँ तक ए तक का डिस्टेंस क्या होगा वाई वन, ठीक है। तो एब्सिसा का मतलब होता है जो ओरिजिन से एक्स एक्सिस पे जो डिस्टेंस है, और ऑर्डिनेट का मतलब होता है ओरिजिन से वाई एक्सिस की तरफ का जो डिस्टेंस होता है। तो एक्स वन एब्सिसा है, वाई वन ऑर्डिनेट है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ओ से लेकर एल तक का डिस्टेंस जो है वो क्या है? X1 है, ठीक है? और ये जो एल से लेकर ए तक का जो डिस्टेंस है, ये क्या है? Y1 है, ठीक है? यहाँ से यहाँ तक लेकर ये y1 है। Y1 यहाँ तक का डिस्टेंस है जो यहाँ पे हम कर्सर मूव कर रहे हैं, ठीक है? तो ये यहाँ से L से लेकर ये A तक का डिस्टेंस है y1 ठीक है? फिर उसी तरह से ये B पॉइंट है, इसका कोऑर्डिनेट दिया हुआ है x2 y2 ठीक है? तो इस पर भी ऐसे नीचे की तरफ़ ऐसे परपेंडिकुलर डाले तो इसका B पॉइंट का कोऑर्डिनेट जो है x2 y2 है तो इसका मतलब हो जाएगा कि ओरिजिन से लेकर M तक का डिस्टेंस, यहाँ तक का डिस्टेंस जो होगा वो x2 होगा, और M से लेकर ये जो B तक का डिस्टेंस जो होगा ये y2 होगा, ठीक है? ये y2 यहाँ से जो ये y2 यहाँ तक का y एक्सिस पे, ठीक है? ये चीज़ है। तो इस तरह से ये चीज़ हो गया। अब A से क्या किए, इस बी एन बी एम पे परपेंडिकुलर जो है वो डाल दिए, ठीक है? तो ये हो गया। तो इस चीज़ को यहाँ पे लिख भी दिया गया, ठीक है? ओ एल बराबर एक्स वन, ओ एल बराबर एक्स वन है। फिर उसके बाद ओ एम बराबर एक्स टू है, ओ से लेकर एम तक का डिस्टेंस जो है वो एक्स टू है। फिर इसके बाद ए एल बराबर वाई वन, ए से लेकर एल तक का ये जो डिस्टेंस है ये वाई वन है, और बी एम बराबर बी से लेकर एम तक का डिस्टेंस जो है वो वाई टू है, ठीक है? अब क्या करते हैं, निकालते हैं ए एन, ठीक है? ए एन बराबर हम क्या लिख सकते हैं, देखो ए एन बराबर किसके होगा, एल एम के। रेक्टेंगल में अपोजिट साइड्स इक्वल होता है, तो जितना ए एन होगा उतना ही एल एम होगा, ठीक है? जितना ए एन होगा उतना ही एल एम होगा। तो एल एम को हम लोग क्या लिख सकते हैं, O M minus O L, ठीक है? O M minus O L हो गया। तो ओ एम क्या है, ओ एम है एक्स टू और ओ एल है एक्स वन, ठीक है? तो जितना ए एन होगा उतना ही एल एम होगा, और एल एम को हम लोग लिख सकते हैं O M minus O L. O M जो है वो एक्स टू है और ओ एल जो है वो एक्स वन है, ठीक है? ये चीज हो गया। अब इसके बाद बी एन निकालते हैं, ये बी एन, तो बी एन बराबर क्या होगा, B M minus N M, ठीक है? बी एन निकालने के लिए बी एम में से एन एम को माइनस करेंगे, तो बी एम हमारा कितना आया हुआ है, B M, B M minus N M, N M को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये ए एल, ठीक है? तो, तो बी एम हमारा आया हुआ है, ये ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं वाई टू है, ठीक है? बी एम बराबर वाई टू है और ए एल जो है वो हमारा वाई वन है, ठीक है? तो Y two minus Y one, तो ए एन की वैल्यू आ गई X two minus X one और बी एन की वैल्यू आ गई Y two minus Y one, ठीक है? ये हो गया। अब ये ए एन भी राइट ट्रायंगल है, A N B, A N भी राइट ट्रायंगल है, तो ए बी निकालने के लिए ए बी इसमें हाइपोटेनस का काम करेगा। तो हाइपोटेनस का जब काम करेगा तो ए बी निकालने के लिए सीधे फॉर्मूला क्या हो जाएगा? Root under x two minus x one का होल स्क्वायर। ये ए बी बराबर क्या होगा? Root under a n square plus b n square. ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम के हिसाब से ए बी स्क्वायर बराबर ए बी की वैल्यू जब हमको निकालनी है, ए बी बराबर रूट अंडर ए एन का स्क्वायर प्लस बी एन का स्क्वायर। तो ए एन की वैल्यू जो है वो क्या है? X two minus x one का होल स्क्वायर, और ये हो जाएगा बी एन स्क्वायर के जगह पे रूट यहाँ पे y two minus y one का स्क्वायर। ठीक है, तो ये चीज आ गया। तो इस तरह से दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस का फॉर्मूला आ गया root under x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो सबसे पहले वही काम किया गया यहाँ पे, ए एल परपेंडिकुलर डाल दिया गया है एक्स एक्सिस पे, बी एन परपेंडिकुलर डाल, बी एम परपेंडिकुलर डाल दिया गया वाई एक्सिस पे। उसके बाद यहाँ पे ए एल की वैल्यू क्लियर क्लियर सी बात है कि ए एल की वैल्यू वाई वन होगी, ओ एल की वैल्यू एक्स वन होगी। फिर उसके बाद यहाँ पे बी एम की वैल्यू जो है वो वाई टू है और ओ से लेकर एम तक का डिस्टेंस जो है वो एक्स टू है। अब उसके बाद पहले क्या किया गया है, ए एन की वैल्यू निकाली गई है। तो ए एन जो है वो एल एम के बराबर है और एल एम को हम लोग लिख सकते हैं O M minus O L. ठीक है, तो ओ एम जो है वो एक्स टू है और ओ एल एक्स वन है। तो इस हिसाब से ए एन की वैल्यू आ गई x two minus x one. वैसे ही बी एन बराबर हम लोग लिख सकते हैं B M minus N M. तो बी एम जो है वो हम लोगों का था वाई टू, ठीक है, वाई टू था यहाँ पे, और एन एम जो है जितना जितना ए एल होगा उतना ही एन एम होगा। तो ए एल था हमारा वाई वन, तो एन एम भी होगा वाई वन, तो आ गया ये y two minus y one आ गया। अब इसके बाद ए बी की वैल्यू निकालनी है, ए एन भी राइट ट्रायंगल से, तो ए बी बराबर रूट अंडर ए एन का स्क्वायर प्लस बी एन का स्क्वायर। ए एन के जगह पे डाल देंगे x two minus x one और बी एन के जगह पे डाल देंगे y two minus y one, तो ये फॉर्मूला आ जाएगा। ठीक है, तो आई होप ये फॉर्मूला जो है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ठीक है, इसी फॉर्मूला का यूज करके क्वेश्चन जो है वो इस एक्सरसाइज का बनाना है। ठीक है, अब इस distance formula से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को देखना है, तो उस क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। जैसे कि अब एक दिया हुआ है कि <clears throat> distance of the point X Y from the origin. तो ओरिजिन जो होगा, ओरिजिन का कोऑर्डिनेट हम जानते हैं कि जीरो जीरो होता है, ओरिजिन का कोऑर्डिनेट जीरो जीरो होगा। तो अगर जैसे कि ओ है, ठीक है, ओ ओरिजिन है तो इसका कोऑर्डिनेट जीरो जीरो है, और कोई पॉइंट पी है, ठीक है, जो कहीं भी होगा, इस क्वाड्रेंट में कहीं भी हो सकता है, तो उस पॉइंट पी का कोऑर्डिनेट एक्स वाई है। ठीक है, तो अगर इस distance formula का हम लोग इस्तेमाल करेंगे तो सबसे पहली बात है कि ओ से लेकर पी तक का डिस्टेंस जो है वो निकालना है, तो ओ का कोऑर्डिनेट तो जीरो जीरो है ही और पी का कोऑर्डिनेट एक्स वाई है।
तो x2 के जगह पे x ले लेंगे और x1 के जगह पे ज़ीरो। ओरिजिन को जो है वो ओरिजिन वाले का कोऑर्डिनेट x1 के टर्म में लेते हैं। तो ये जो है ओरिजिन पर जो पॉइंट है, ठीक है, जो ओ पॉइंट ओरिजिन पे है तो उसका कोऑर्डिनेट ज़ीरो ज़ीरो तो उसको एक्स वन वाई वन मान लेते हैं। और जो पॉइंट पी है, जो कि फ़र्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ किसी भी कोऑर्डिनेट में हो सकता है, उसका कोऑर्डिनेट एक्स वाई है, उसको एक्स टू वाई टू ले लेते हैं। ठीक है तो इस फॉर्मूला पे जब सेट करेंगे तो एक्स टू के जगह पे एक्स एक्स वन के जगह पे ज़ीरो वाई टू के जगह पे वाई और वाई वन के जगह पे ज़ीरो तो क्या हो जाएगा? एक्स माइनस ज़ीरो मतलब एक्स का square plus y minus zero मतलब वाई का स्क्वायर ठीक है तो यही आ जाएगा। ओपी बराबर root under x minus zero का स्क्वायर प्लस वाई माइनस ज़ीरो का स्क्वायर तो ओपी बराबर root under x square plus y square तो ये फॉर्मूला किसके लिए होगा? किसी भी पॉइंट का डिस्टेंस ओरिजिन से निकालना है तो डायरेक्टली यही फॉर्मूला का इस्तेमाल कर देंगे root under x square plus y square. ठीक है, जहाँ पे एक्स वाई क्या है, उस पॉइंट का कोऑर्डिनेट जिस पॉइंट का डिस्टेंस हमको ओरिजिन से निकालना है। ठीक है, उस पॉइंट का कोऑर्डिनेट है एक्स और वाई। ठीक है, अब इसका क्वेश्चन जैसे कि देखते हैं, ये सब तो पहले वही सब छोटा मोटा क्वेश्चन है, जैसे कि दो पॉइंट दिया हुआ है A seven three seven thirteen और बी जो है वो टेन नाइन तो इसका कोऑर्डिनेट जो है वो निकालना है कोऑर्डिनेट जो है वो दिया हुआ है, दोनों पॉइंट का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है, डिस्टेंस दोनों के बीच का निकालना है। तो जैसे ले लेते हैं एक्स वन जो है वो सेवन है, वाई वन थर्टीन है, एक्स टू टेन है और वाई टू नाइन है। उसके हिसाब से ए बी बराबर क्या आ जाएगा, root under x two minus x one का square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो या फिर वही जो बोले एक्स वन माइनस दोनों में से कैसे भी लिख सकते हैं। तो एक्स टू की जगह पे टेन डाले, एक्स वन की जगह पे सेवन, वाई टू की जगह पे नाइन, वाई वन के जगह पे थर्टीन, तो ये इस तरह से आ जाएगा। तो रूट अंडर ट्वेंटी फाइव मतलब फाइव यूनिट आ जाएगा। फिर इसके बाद जो है वैसे ही किसी भी दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस निकाला जा सकता है। अब इस पॉइंट का डिस्टेंस निकालना है ओरिजिन से, तो ओरिजिन से निकालना है तो ओरिजिन का कोऑर्डिनेट तो ज़ीरो ज़ीरो होता है। तो फॉर्मूला पे जब सेट करेंगे तो सीधे एक्स टू की जगह पे सिक्स, वाई टू की जगह पे माइनस सिक्स, एक्स वन और वाई वन के जगह पे ज़ीरो ज़ीरो, तो उस पर सेट करेंगे तो सिक्स माइनस ज़ीरो का square plus minus six minus zero का स्क्वायर, तो इसके हिसाब से आ जाएगा रूट अंडर सेवेंटी टू। ठीक है, तो ये इसका आ, मतलब डिस्टेंस जो है ऐसे निकल जाएगा। ठीक है, ये चीज़ है। अब इसके बाद जो है।
इसके बाद और इसका देख सकते हैं। Find the value of y for which the distance between points A three minus one and B eleven y is ten units. ठीक है, तो मतलब y की वो वैल्यू निकालनी है, ठीक है, जिसके लिए दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस जो है वो टेन यूनिट दिया हुआ है। बाकी क्वेश्चन में डिस्टेंस निकालना था, ठीक है, इस क्वेश्चन में जो है डिस्टेंस दिया हुआ है, y की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो सबसे पहले वही चीज है कि a का कोऑर्डिनेट क्या दिया हुआ है, थ्री माइनस वन, बी का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है इलेवन वाई, ठीक है, और इसी दोनों a और b के बीच का डिस्टेंस टेन दे दिया है, तो y की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पे x1 के जगह पे थ्री है, y1 के जगह पे माइनस वन है, x2 के जगह पे इलेवन है, y, वाई टू के जगह पे y है, ठीक है। तो distance formula जो होता है वो root under x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर, ठीक है। तो डिस्टेंस दे दिया हुआ है, ए बी बराबर टेन दे दिया है, ठीक है, ए बी बराबर जो है ये टेन दे दिया हुआ है। तो ए बी बराबर root under x two minus x one का square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ये होता है, ये बराबर दिया हुआ है टेन के। तो जब हम ए बी स्क्वायर करेंगे तो उस रूट का स्क्वायर होगा, तो रूट का स्क्वायर जब होता है तो रूट हट जाता है, ठीक है। तो दोनों तरफ जब हम स्क्वायर करेंगे, ए बी बराबर टेन है तो दोनों तरफ स्क्वायर करते हैं, तो ए बी स्क्वायर बराबर टेन का स्क्वायर। तो ए बी का जब स्क्वायर करेंगे तो रूट का स्क्वायर होगा, तो रूट हट जाएगा, ठीक है, और टेन का स्क्वायर हंड्रेड आ जाएगा, तो रूट हट जाएगा। तो ये क्या है, इलेवन माइनस थ्री का square plus y minus minus plus one, y plus one का होल स्क्वायर, ये बराबर हंड्रेड है। तो एट का स्क्वायर प्लस ये वाई प्लस वन का होल स्क्वायर बराबर हंड्रेड। तो यहाँ से अब इसके बाद y का जो इक्वेशन जो भी बनेगा उसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो y की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन होता है कि y की वो वैल्यू निकालो जिसके लिए दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस इतना दिया हुआ है। तो यहाँ पे ये जो है इसका रूट कैसे हटा, ये चीज I hope समझ में आ ही गया होगा कि स्क्वायर कर देने से, स्क्वायर कर देने से जो होता है वो रूट का स्क्वायर जब अगर होगा तो रूट खत्म हो जाता है, इसीलिए यहाँ से ये चीज जो है वो हट गया है, ठीक है। तो ये इस तरह का क्वेश्चन भी मिलेगा। फिर इसके बाद एक आता है क्वेश्चन इस टाइप का जो देख सकते हैं, find those points on the y axis each of which is at a distance of 13 units from the point A minus five seven. Y का y axis पे वो पॉइंट निकालना है, y axis पे, y axis पे वो पॉइंट निकालना है जिसका इस पॉइंट से ए माइनस फाइव सेवन से डिस्टेंस दिया हुआ है थर्टीन, ठीक है। वो पॉइंट निकालना है वाई एक्सिस पे जिसका डिस्टेंस जो है वो माइनस फाइव सेवन से इस वाले पॉइंट से थर्टीन यूनिट जो है वो दिया हुआ है। तो हम लोग पढ़े हैं, ठीक है, इससे पहले वाले वीडियो में जो डिस्कस जो किया गया है वो ये कि कोई भी पॉइंट अगर वाई एक्सिस पे होता है तो उसका कोऑर्डिनेट ज़ीरो वाई के फॉर्म, ज़ीरो वाई के फॉर्म में होता है। कोई भी पॉइंट अगर वाई एक्सिस पे है तो उसका कोऑर्डिनेट ज़ीरो वाई के फॉर्म में होता है। तो let the required point on the y axis be zero y, चूंकि वाई एक्सिस पे है तो इसको मान लिए उस पॉइंट को ज़ीरो वाई, ठीक है। अब जो है पॉइंट जो है वो पी ज़ीरो वाई है और दूसरा पॉइंट है ए माइनस फाइव सेवन। तो पी और ए के बीच का डिस्टेंस दिया हुआ है थर्टीन के बराबर, मतलब पी ए दिया हुआ है थर्टीन के बराबर, ठीक है। तो पी ए बराबर क्या होगा, वही root under x two minus x one का square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ये चीज होगा। तो x two minus x one, तो यहाँ पे तो इस हिसाब से जो है इसमें ऐसा कर सकते हैं, zero minus minus plus zero plus five का square plus y minus seven का स्क्वायर, ठीक है। और ये रूट के अंदर होता है तो पी ए बराबर जब थर्टीन है तो दोनों तरफ स्क्वायर कर देते हैं, तो पी ए स्क्वायर बराबर वन सिक्सटी नाइन, ठीक है। तो पी ए का जब स्क्वायर कर देंगे तो जो उसके फॉर्मूला में आता है रूट, वो स्क्वायर जब उसका होगा तो वो रूट खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो इस हिसाब से जो है इसका ये जीरो प्लस फाइव का square plus y minus seven का होल स्क्वायर बराबर वन सिक्सटी नाइन। तो यहाँ पे वाई की दो वैल्यू आई, तो ये दोनों वाई की वैल्यू होगी, मतलब पॉइंट क्या क्या हो जाएगा, नाइनटीन नाइनटीन जीरो नाइनटीन और माइनस ये जीरो माइनस फाइव, ठीक है। पॉइंट को हम लोग माने हुए जीरो वाई, तो एक वाई की वैल्यू है नाइनटीन, तो एक बार जीरो नाइनटीन हो जाएगा और दूसरा हो जाएगा जीरो माइनस फाइव, ये दोनों पॉइंट जो है वो हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह का जो है वो मतलब क्वेश्चन इसमें होता है, ठीक है। तो इस तरह से ऐसा क्वेश्चन भी बोल सकता था कि वो पॉइंट निकालो एक्स एक्सिस पे जिसका कोऑर्डिनेट, जिसका डिस्टेंस इस पॉइंट से इतना दिया हुआ है। तो एक्स एक्सिस पे कोई पॉइंट अगर होगा तो उसका कोऑर्डिनेट एक्स जीरो के फॉर्म में होता है, ठीक है। तो इसी तरीका यही होगा बनाने का, जैसे यहाँ पे वाई एक्सिस पे दिया हुआ था तो उसको जीरो वाई माने, एक्स एक्सिस पे वो पॉइंट रहता तो उसको एक्स जीरो मानते, ठीक है। और उसके बाद ये वाला जो प्रोसेस जो किया गया है ये इसके जस्ट पहले वाले भी क्वेश्चन में समझाया गया है, ठीक है। तो इसी, इसी तरह का क्वेश्चंस जो है वो इस एक्सरसाइज में मिलेगा, ठीक है। उसके बेसिस पे जो है क्वेश्चन बनाना है। अब जैसे कि एक क्वेश्चन ऐसा वाला भी है, find the point on x axis which is equidistant from point A and A.
जैसे अभी जस्ट बोले हैं कि इस तरह का भी हो सकता है एक्स एक्सिस वाला। एक्स एक्सिस पे वो पॉइंट निकालना है जिसका इससे और इससे दोनों से डिस्टेंस सेम है, ठीक है। एक्स एक्सिस पे वो पॉइंट निकालना है जिसका इस पॉइंट से भी और इस पॉइंट से भी डिस्टेंस सेम है, ठीक है। तो इसको मान लीजिए जो फाइव माइनस टू उसको ए फाइव माइनस टू मान लीजिए, और जो माइनस थ्री टू था उसको मान लीजिए बी, उसको बी पॉइंट मान लिए, और जो पॉइंट एक्स एक्सिस पे हमको चाहिए उसको मान लिए पी, और चूंकि एक्स एक्सिस पे है तो एक्स जीरो उसका कोऑर्डिनेट होगा, ठीक है। <clears throat> अब क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि पी से ए का डिस्टेंस, पी से ए का डिस्टेंस यानी पी ए, और पी से जो बी का डिस्टेंस है मतलब पी बी, दोनों बराबर है, तो पी ए बराबर पी बी, ठीक है। तो पी ए में भी होगा root under x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, और पी बी में भी होगा root under x two minus x one का whole square plus y two minus y one का, वही फॉर्मूला यूज होगा। दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे तो वो रूट का स्क्वायर होगा तो रूट खत्म हो जाएगा। तो पी ए जब निकालना है तो एक्स माइनस फाइव का whole square plus zero minus minus plus two का स्क्वायर, ठीक है, बराबर क्या हो जाएगा पी बी स्क्वायर। तो पी बी में x minus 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 plus three, x plus three का whole square plus zero minus two का स्क्वायर, ठीक है। तो इसको अपना सॉल्व करेंगे यहाँ पे, तो इसमें x की वैल्यू आ जाएगी वन, ठीक है। तो इस हिसाब से जो पॉइंट क्या हो जाएगा वो वन जीरो, ठीक है, वो पॉइंट जो निकालना है एक्स एक्सिस पे वो वन जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह का जो है इस पे बेस्ड क्वेश्चन सब मिलेगा, डिस्टेंस निकालना, <clears throat> उसके अलावा दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस दिया रहेगा, उसके लिए x की वैल्यू या y की वैल्यू, a की b की वैल्यू निकालो। फिर इसके अलावा फिर बोलेगा कि कोई पॉइंट y axis पे है, उससे किसी पॉइंट का डिस्टेंस दिया रहेगा तो उसका वो पॉइंट निकालो। एक्स एक्सिस पे कोई पॉइंट है, वो उनका दो पॉइंट से डिस्टेंस सेम है, तो उसके हिसाब से जो है उसका वो एक्सिस पे जो पॉइंट होगा वो क्या होगा, ये सब निकालना, ठीक है। तो इस पे बेस्ड क्वेश्चन लगभग फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन तो कम से कम इससे जो होगा इसी बेस पे बनता है, ठीक है। और भी इसका जो कुछ क्वेश्चंस है कुछ टाइप का, तो वो सब हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तब तक यहाँ तक इसको अच्छे से समझ के इसका बना लेना है।